तैसीन मिरी आवाज आ रही है कि आप अपनी टिपड़ी कर दे कि बहुत सारे मेमानों की बात यहां पर हो गई है अप गाजा फिलस्तीन की बात क्यों हो रही है जल्दी से इस पर आपकी टिपड़ी अगर आप तक मिरी आवाज पहुंच रही है तैसीन आज़ करने मादेश कोई का अजेंडर नहीं है। जो हेलिकॉप्टर से सब जगा जाना चाहते थे इनको जबर्दस्ती कहा गया कि आप जाकर लडिये मध्यप्रदेश के अंदर वो इस तरह की बाते कर रहे हैं इनके पास ना कोई अजेंडा है ना भादपा के पास ये बताने को कि उन्होंने 20-60 सालों में मध्यप्रदेश के लिए क्या किया नीती आयोग की जो रिपोर्ट आई मध्यप्रदेश और उस्तरप्रदेश को बॉटम में डालती है बड़े राज्यों के सिल्सिले में इनके पास ना कोई भविश्य के लिए कोई योजना है इसलिए वो अजेंडा को डाइवर्ट करना चाहते गाजा पैलिस्ताइन हमार इसरेल इसका कोई लेना देना नहीं क कॉंगरेस्टी चैंप्रें की एक चीज मैं कैच अपनी बात आप करना चाता हूँ क्यों अरे लेकिन खरगौन के आपके बदाएं के सभा में मौन रखवाने के पीछे के क्या रड़नीती है ये सयोग है या पर प्रयोग है तैसीन पुनावाला जी ये और साधारन बात है क और मेरी एड़ाइज है कॉंगरेस के कैंडिडेस को कि ये राज्य के चुनावे इन मुद्धों पर ना किरें लेकिन मैं चीज सुदान्चु जी को कहना चाता हूँ कि उन्हें हमत पर टिपनी की कि हमत के एक लीडर ने जो मेरे हिसाफ पे आसंक वादी है उन्होंने के एक सभा को संबोदेश किया मैं आज सुदान्चु जी को बड़े वन्नमता से पूछना चाता हूँ क्या देश का एनाई और देश के माननिय ग्रह मंतरी इतने इतने उनको कुछ पता नहीं देश में क्या हो रहा है कि एक आतनक वादी आकर संबोदेश करता है राज्य में और दो आज देशा की जास्च नहीं करती एना उसे रोकती नहीं चाहिए को प्रदान मंतरी मोदी जी ने हमस कानाम लिया कम से कम कॉंग्रस को कहरी है कि टेरिस तर्डिर्स है को यह न है बाच को गोशित करे है तो मेरी एक विनिल्मता है वाज्पा जारिश के बाचपा से क्या आप हमस को एक आतंगवादी संगटन डिक्लेर कर दे और जो हमस का आतंगवादी केरला में आया था वर्चिल मईडियम से आप उस पर कारवाई कीजिए उन्कोरेस कीजिए क्यों नहीं कर आप रहे हैं मैं इस पर जवाब ले रही हूँ संगीत रागी जी मैं फॉरण आपके पास आउंगी चीक है आपने महतुपूर्ण सवाल उठाए हैं लेकिन मेरा सवाल यह है कि चुनावी राजरीती में यह हमास फिलिस्तिन इसरेलेंस को क्यों लेकर आए जा रहा है क्या इसके जरीए सत् हैसीन जी का फोन कनेक्टेड नहीं था तो वो सुन नहीं पाये थे उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस इसको मुद्दे पे नहीं ला रही है पर मैं पुना आपको बस एक ही वाखे रिमाइंड कर देते हैं CWTC के resolution में हमास का नाम नहीं फिलिस्तीन का नाम है उससे बड़ा कोई है कॉंग्रेस में पिर सोनिया गांधी जी का article है उससे बड़ा है कोई कॉंग्रेस में प्रियंका गांधी जी का tweet है उससे बड़ा है कोई कॉंग्रेस में अरे बड़ा हो या छुटका सब लगे हुए है इसी काम में और मैं राशित किर्वाई जी की बात का जबाब देता हूँ उन्होंने कहा ना कि कोई पार्टी क्यों ऐसा चाहेगी वो कह रहे हैं मुसल्मान दस परसंट से कम है तुमा जनाब सिर्थ मध्रदेश नहीं जब इंटरनेशनल बात हो रही है तो टार्गेट है चुकि कॉंग्रेस को लग रहा है कि हार उनको सुनिश्चित नजर आ रही है तो एक और डर है उसका बीजेपी से मतलब नहीं है कटर पंथी मुसल्मान भाजपा को वोट करता है राश्कवादी मुसल्मान का वोट का तो जगड़ा इंडिया गड़ बनने है इसलिए मेर सबने कॉंग्रेस ही तो छीना था इनको वियार में लालू जी ले गए थे उत्तर प्रदेश में मुलाइम सिंग्जी ले गए थे बंगाल में ममता जी ले गई वो जो गीता का ग्यान है ना जो कल तुम्हारा था आज मेरा है कल किसी और का न हो जाए उसकी लड़ाई है रा लाहिए की सरकार है राहुल कांदी जी सांसा ने इएक दौन मुह में दहीं जमा हुआ है गहुजब का मुह में जमा है कहने है कारवाई करे केंसर्कार तो भुलकुल करेंगी और उसकी वज़से चीजे पूरे उत्तर भारत उत्तर से डक्षिभ तक निएंत्रित हुई है मगर जहां उनकी सरकारा कम्निस्ट कुछ बोल रही है ना मुख की पक्षिदल कॉंग्रेस कुछ बोल रहा है क्योंकि फिर मैं कह दू हमाद से हमदर्दी राम के लिए बेदर्द चित्रा जी राहूल जी क्यों इस पर टिपनी करें पैसे निस पर जवाब दीजे संगे जिए उसके बाद में फॉरण आ रही हूं आपके पास राउल जी करें राउल जी अगर टिपनी करेंगे भाजपार डाइवर्ट करेंगे राउल जी को इस पर कोई या जो पोड़नियुक आपके गास पाओ नेगा जिसे व्याद में फॉर्म पद्धियां अब अफीं करें दोलिए चैड़े शुरू होता कि लोगों पर शुरू होता कि जो इस्रेयल में हुआ हुँ पी ऐक आतंकवादी करचा थी तकिन जुदान सुदानशी जी ने मेरे सवाल का ज़ाब ने दिया हमस को एक आतंकवादी संगटन क्यों भारस्टरकार में दिख ले नहीं है तो दानशी जी ने उसका जवाब दिया ही नहीं कॉंग्रेस का एक युवा और प्रबुद्ध प्रवक्ता मांगता हूं मरत एसीन जी कम सिर्म आपको थोड़ा लॉजिक से बात करनी चाहिए जो आतंकवादी संगठन जिस देश में आके आतंकवाद करेगा तब होता है जैसे आईरिश रिपब्लिकन आर्मी एक आतंकवाद दंग से बात करिया आप तो अच्छे वकील है इसलिए आपको यह बात पता होनी चाहिए तो फिर निया को बोले नंको अरेच करें यूए पीय में जिन्होंने